नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट नेशनल इंटरनेशनल अफेयर के क्वेश्चन। आपको बताया कि PAPER 1 में जो है नेशनल इंटरनेशनल अफेयर के क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे और ये क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे 30 नंबर के, मतलब 15 क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सारे के सारे क्वेश्चन। हम क्वेश्चन नंबर 1 से जो है डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। हर एक क्वेश्चन को बड़े ही ध्यान से देखेंगे ताकि exam में कुछ भी पूछा जाए वहाँ पर आपको दिक्कत नहीं कोई भी आनी चाहिए, चाहे डिटेल में ही क्यों ना पूछा जाए। आगे देखें जी, सबसे पहला क्वेश्चन है, बोलते हैं under whose chairmanship home ministry sets up a committee to probe parliament security breach. आपको पता है पार्लियामेंट में क्या हुआ, सिक्योरिटी ब्रीच हुई। सिक्योरिटी ब्रीच का मतलब है कि वहां पर सुरक्षा का उल्लंघन किया गया। अब होम मिनिस्ट्री इनके गृह मंत्रालय के द्वारा जो था वो एक कमेटी गठित की गई। पूछा गया है कि इस कमेटी जो गठित की गई इसकी अध्यक्षता जो था वो किसने की। ये जो कमेटी गठित की गई इसकी अध्यक्षता जो था वो की गई अनीस दयाल सिंह के द्वारा। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अब ये जो कमेटी गठित की गई इसका काम क्या होगा, इसका काम होगा कि इंक्वायरी की जाए कि किस तरह से जो है वो सिक्योरिटी में इतनी बड़ी चूक हो गई कि इतने दो लोग अंदर जाकर पहुंच जाते हैं और इतना कुछ जो है वो हंगामा वहां पर कर देते हैं। क्योंकि जब उन्होंने, उन्होंने इस तरह की हरकत, हरकत वहां पर जाकर की तो बेशक उन्होंने जो वहां पर गैस छोड़ी थी वो एक कलरफुल गैस थी, वो पॉइजनस भी हो सकती थी, कुछ भी हो सकता था। तो अब उसी के ऊपर इंक्वायरी की जाएगी। अनीस दयाल सिंह जो है वो इस कमेटी के अध्यक्ष बनाए गए हैं। पहले डिटेल से देखें, यहाँ पर लिखा गया है कि जो होम मिनिस्ट्री के द्वारा कमेटी गठित की गई है ये जो है वो सीआरपीएफ के ये हेड हैं, सीआरपीएफ के ये हेड हैं, डायरेक्टर जनरल जिनको आप कहेंगे, जो डायरेक्टर जनरल है अनीस दयाल सिंह ना, इनकी अध्यक्षता में ये की गई है और ये जांच करेगी अब सिक्योरिटी ब्रीच की। तो आपने ध्यान रखना है कि सीआरपीएफ के जो डीजी हैं, डायरेक्टर जनरल है ना, उनको इस कमेटी का जो है वो हेड बनाया गया है। होम मिनिस्ट्री के द्वारा ये कमेटी गठित की गई है। अगर हम बात करें कि मिनिस्ट्री, मिनिस्टर ऑफ होम कौन है प्रेजेंट टाइम में, तो ministry of home, minister of home जो है ना वो है अमित शाह, ये आपने ध्यान रखना है। मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स जो है वो अमित शाह है। और पा-, पार्लियामेंट में ना बहुत सारे सांसदों को निलंबित भी किया गया क्योंकि वो चाह रहे थे कि इसके ऊपर जो है वो सरकार कुछ, सरकार जो है वो कुछ स्टेटमेंट दे, सरकार के ऊपर से, सरकार की ओर से वो स्टेटमेंट चाह रहे थे। जब स्टेटमेंट नहीं उनको मिली तो हंगामा किया गया और हंगामा किया गया तो बहुत सारे एमपीज़ को जो था वो वहाँ से सस्पेंड कर दिया गया। तो उसका भी एक अलग से एक क्वेश्चन बन सकता है exam पॉइंट ऑफ व्यू से। देखो हम तो exam पॉइंट ऑफ व्यू से तैयारी कर रहे हैं तो उसी हिसाब से हर एक क्वेश्चन को देखेंगे भी। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं यहाँ पर बोलते हैं the Gelephu mega city project that was recently in news is located in which country. तो ये जो गेल्फू मेगा सिटी प्रोजेक्ट है ना, ये भी चर्चा में आया, चर्चा में आया ये गेल्फू मेगा सिटी प्रोजेक्ट। तो ये बोलते हैं कि किस देश में जो है ये स्थित है। ये जो है वो कौन से देश में स्थित है, ये भूटान देश में जो है वो स्थित है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। पूरी बात क्या है इस गेल्फू प्रोजेक्ट के पीछे, ये भी आपको पता होना चाहिए कि इसके इस ये जो, अ, गेल्फू करके जो है वो प्रोजेक्ट एक मेगा सिटी प्रोजेक्ट चलाया गया है। इसके बारे में हम पूरी बात समझते हैं। इसमें देखो भूटान कहता है कि ये जो हम बनाएंगे ना, इस, इस सिटी को बनाएंगे, स्मार्ट सिटी को, ये एक हज़ार स्क्वायर किलोमीटर में जो है वो फैली हुई है। कितना? एक हज़ार स्क्वायर किलोमीटर में जो है ये फैली हुई है और ये बॉर्डर करेगी इंडियन स्टेट के साथ, तब हमारे लिए ज़रूरी है। कौन से इंडियन स्टेट के साथ ये बॉर्डर करेगी, तो ये आपने ध्यान रखना है कि असम के साथ जो है ये बॉर्डर करेगी, तब जो है ये चर्चा में आया। अब भूटान जो है वो इंडिया के साथ बॉर्डर शेयर करता है, परंतु आपने ध्यान रखना है कि इंडिया के द्वारा भी ना अलग अलग प्रोजेक्ट जो हैं वो चलाए गए हैं भूटान सरकार के साथ मिलकर। जैसे कि एक यहाँ पर रेलवे लाइन जो है वो बिछाने की बात कही जाती है, यहाँ तक कि हम रेलवे लाइन भी जो है वो यहाँ तक ले जाएंगे। दूसरा क्वेश्चन पूछने वाला ये क्वेश्चन पूछ लेगा कि कौन कौन से इंडियन स्टेट हैं जो भूटान के साथ जो है वो बाउंड्री शेयर करते हैं। तो चार इंडियन स्टेट ऐसे हैं जो भूटान के साथ जो है वो बाउंड्री शेयर करते हैं। ये चार इंडियन स्टेट कौन कौन से हैं जो भूटान के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं? इनमें से एक असम जो है वो आता है, ये आपने ध्यान रखना है। इनमें से एक अरुणाचल प्रदेश आता है, ये आपने ध्यान रखना है। इनमें से एक वेस्ट बंगाल स्टेट आता है और इनमें से एक सिक्किम स्टेट जो है वो आता है। ये स्टेट जो है वो भूटान के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं। अगर हम असम की बात करते हैं तो ये सबसे ज़्यादा जो है वो बाउंड्री शेयर करता है, 267 किलोमीटर भूटान के साथ शेयर। अरुणाचल प्रदेश जो है वो 217 किलोमीटर बाउंड्री शेयर करता है। वेस्ट बंगाल 183 किलोमीटर बाउंड्री शेयर करता है और सिक्किम की बात करें तो ये सबसे कम 32 किलोमीटर जो है वो शेयर करता है बाउंड्री बाउंड्री ये आपने ध्यान रखना है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन डेफिनेटली बनेगा एक exam में कि कौन कौन से स्टेट जो है वो बाउंड्री शेयर करते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग भूटान के इकट्ठे भी हुए जाकर जब ये प्रोजेक्ट वहाँ के किंग के द्वारा जो है वो अनाउंस किया गया, वो भी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं recently who had been appointed as new CM of Rajasthan. देखो राजस्थान के जो नए सीएम बने ना वो बड़े ड्रामेटिक वे में जो था वो बनाए गए। ड्रामेटिक वे में इस तरह से कि जो बहुत सारे जो दिग्गज थे जिनको माना जा रहा था कि ये सीएम बनेंगे, चाहे वो वसुंधरा राजे हो गए, बालकनाथ हो गए, उनके बारे में माना जा रहा था कि इनको जो है वो सीएम बनाया जाएगा। परंतु अभी जो सीएम बने हैं ना वो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ एक बार इलेक्शन जीते हैं एमएलए का। पहली बार ये जीत कर आए, पहली बार ये एमएलए बने और इनको चीफ मिनिस्टर जो था वो बना दिया गया। हालांकि ये और अलग अलग पोस्टों पर रह चुके हैं, जैसे जनरल सेक्रेटरी बीजेपी के रह चुके हैं, बीजेपी के हेड रह चुके होंगे, परंतु अभी ना इनको बनाया गया जब, तो ये पहली बार जीते थे, तो ये ड्रामेटिक वे में बनाए गए। इनका नाम है भजन लाल शर्मा। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है, भजन लाल शर्मा को बनाया गया। देखो ये चीज़ें होती हैं ना, यहाँ से क्या पता चलता है, यहाँ से पता चलता है कि आपको ना कर्म के ऊपर ध्यान देना चाहिए और कहते हैं ना कि फल की चिंता ना करें। तो देखो इन्होंने तो किस तरह से कर्म किया होगा और देखो फल इनको कितना बड़ा मिल गया। जो तीन तीन चार चार बार भी जीते थे उनको भी जो है वो मौका नहीं मिला और इनको पहली बार जीत कर ही मौका मिल गया मुख्यमंत्री बनने का।
अब देखो मध्य प्रदेश में भी इलेक्शन हुए थे, मध्य प्रदेश के भी नए जो है चीफ मिनिस्टर बने हैं, उनका नाम है मोहन यादव। मोहन यादव भी हमने पढ़े हैं कि ये मध्य प्रदेश के सीएम जो है वो बने हैं। मध्य प्रदेश के अलावा छत्तीसगढ़ में इलेक्शन हुए, छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर जो है वो कौन बने हैं, उनका नाम भी जो है वो इंपॉर्टेंट है। तो छत्तीसगढ़ के जो चीफ मिनिस्टर बने हैं उनका नाम आपने ध्यान रखें, उनका नाम है विष्णु देव, उनका नाम है, यहाँ पर नाम लिखा भी गया है विष्णु देव जो है वो उनका नाम है जो छत्तीसगढ़ के सीएम है, ठीक है जी। और साथ में ही जो तेलंगाना में इलेक्शन हुए, तेलंगाना के भी तो नए चीफ मिनिस्टर बने हैं जो हमने पढ़े थे पहले इसी सीरीज़ में। तेलंगाना के जो नए चीफ मिनिस्टर बने थे उनका नाम था रेवंत रेड्डी, ठीक है। रेवंत रेड्डी का नाम आपने ध्यान रखना है कि वो तेलंगाना के सीएम बने हैं। हो गए सीएम से रिलेटेड क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। आगे पूछा गया है Abdel Fattah el Sisi won won as president of which of the following country. देखो इन्होंने ना अब्दुल फतेह अल सीसी जो है, इन्होंने जो है वो किस देश के राष्ट्रपति के रूप में जो है वो जीत हासिल की है। तो अगर आपने डेली वीडियोस देखी हैं, हमारे साथ पहले से जुड़े हुए हैं, तो आपका आंसर अभी सही हो जाएगा। ये इजिप्ट के बने हैं, ऑप्शन बी सही आंसर है। अभी देखो इससे पहले भी जो था वो राष्ट्रपति यही थे, फिर से इन्हीं को जो है वो चुना गया है। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनेगा, क्वेश्चन ये बन जाएगा कि इजिप्ट के नए प्रेसिडेंट जो हैं वो कौन बने हैं। तो आपका आंसर एकदम से होना चाहिए कि इजिप्ट के नए प्रेसिडेंट अब्दुल फतेह अल सीसी बने हैं। जब 26 जनवरी हमारी होती है ना, तो 26 जनवरी को जो था वो चीफ गेस्ट के रूप में किसको बुलाया गया था 2023 में, वो अब्दुल फतेह अल सीसी को ही जो था वो बुलाया गया था, ये ध्यान रखें। और इंडिया और इजिप्ट ने जो है वो एक एक्सरसाइज भी जो था वो शुरू की थी, जो अभी इसी साल जो है वो शुरू की गई। तो उस एक्सरसाइज का नाम क्या है, एक्सरसाइज साइक्लोन करके। एक्सरसाइज साइक्लोन करके जो है वो शुरू की गई। और इसकी जो पहली एडिशन हुई ना वो कहाँ पर हुई, वो जैसलमेर राजस्थान में जो है वो हुई, ये भी नोट करें। फिर बाद में चलकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो था वो इजिप्ट भी गए, इनको इजिप्ट बुलाया गया था तो ये इजिप्ट गए। अब जब ये इजिप्ट गए तो इनको जो था वो वहाँ का आई हाईएस्ट अवार्ड भी जो था वो दिया गया। हाईएस्ट अवार्ड जो इनको दिया गया उसका क्या नाम था, वो नाम आपने ध्यान रखना है। उसका नाम आपने ध्यान रखना है कि वो उसका नाम था ऑर्डर ऑफ नाइल करके, ऑर्डर ऑफ नाइल करके जो था वो उसका नाम था, ये नाम था उसका ऑर्डर ऑफ नाइल करके जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को जो था वो दिया गया। तो ये सारे के सारे करंट इवेंट्स हैं, करंट करंट क्वेश्चंस हैं सारे के सारे। और ये जो बने हैं ना ये तीसरी बार बने हैं और सिक्स ईयर के लिए जो है अभी ये रहेंगे और 89.6% वोट जो है उन्होंने हासिल किए। अगले क्वेश्चन में देखिए बोलते हैं Mitchell Starc will play for which of the following team in IPL 2024। तो मिचेल स्टार मिचेल स्टार्क जो है आईपीएल में अभी बिड हुई तो इनके लिए इनकी सबसे ज़्यादा बोली जो था वो लगी। तो मिचेल स्टार्क की बोली जो था वो सबसे ज़्यादा लगी। अब ये बोलते हैं कौन सी टीम के लिए जो है वो खेलते हैं, इनका ध्यान रखना है आपने कि मिचेल स्टार्क जो है वो कौन सी टीम के लिए खेलते हैं, ये के के आर के लिए खेलते हैं। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अब इन जब बोली लगी ना तो कितनी बोली लगी, वैसे एक एक कैप लगाई होती है कि 20 करोड़ तक बोली लगेगी, परंतु इनकी बोली लगी 24.75 करोड़। कितनी? 24.75 करोड़ करके इनकी बोली लगी तो ये हाईएस्ट बिड थी इनके लिए। और के के आर का पूरा नाम है कोलकाता नाइट राइडर्स, जिसके लिए जो था वो इनको सिलेक्ट किया गया या फिर जिस, जिसके लिए इनको परचेज़ किया गया एक तरह से यूँ कह लीजिए। अब ये कौन से कंट्री के प्लेयर हैं, कौन सी कंट्री के लिए असल में ये खेलते हैं, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। तो मिचेल स्टार्क जो है वो आपने ध्यान रखना है, ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलते हैं, ऑस्ट्रेलिया की टीम के लिए ये खेलते हैं। और अगर हम बात करते हैं कि इंडियन प्लेयर्स में जो था वो कौन सा हाईएस्ट जो था वो बिके हैं, तो इंडियन प्लेयर्स में जो है वो इंडिया के हर्षाल पटेल हैं जो हाईएस्ट जो है जिनकी बिड लगी ग्यारह दशमलव सात पाँच करोड़ जो था वो इनकी बिड लगी, ये हाईएस्ट है। और ये कौन सी टीम ने इनको जो है वो ख़रीदा है, ये पंजाब पंजाब टीम के लिए जो है वो पंजाब नाइट्स के लिए जो है ये परचेज़ किए गए हैं या फिर इसके लिए जो है वो इनको लिया गया है। ये बिड हुई, ये कहाँ कहाँ पर हुई, ये दुबई में जो था वो बिड हुई। ऑक्शन जो था ये कहाँ पर हुई, ये ऑक्शन दुबई कंट्री में जो था वो हुई, दुबई में हुई। और दुबई का तो आपको पता है यूएई में जो है वो दुबई है, दुबई पड़ता है। यूएई की कैपिटल कहाँ पर स्थित है, अबू धाबी में जो है वो यूएई की जो है वो कैपिटल है। साथ में ये ध्यान रखें कॉप 28 की मीटिंग हुई थी वो भी जो था वो यूएई में जो था वो होस्ट की गई थी। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम बोलते हैं बोलते हैं which among the following country is not a G seven member. तो बोलते हैं जी सेवन मेंबर इनमें से कौन सी कंट्री नहीं है। ठीक है जी, जी सेवन के बारे में पूछा गया है तो जी सेवन मेंबर इनमें से इंडिया नहीं है जी सेवन का मेंबर, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। जी सेवन के बारे में जानते हैं, जी सेवन के बारे में ध्यान रखना है कि ये इंटर गवर्नमेंटल एक ग्रुप है सेवन कंट्रीज़ का, इसमें यूएस आता है, ब्रिटेन आता है, कनाडा आता है, फ्रांस आता है, जर्मनी आता है, इटली आता है और जापान आता है। इसको इस तरह से याद रख सकते हैं, जूस विद गर्लफ्रेंड करके। ठीक है जी, J J stand for Japan, U stand for आपका US, I stand for Italy, C stand for Canada, E stand for यहाँ से आप इंग्लैंड कहेंगे या ब्रिटेन कहेंगे, जी स्टैंड फॉर जर्मनी और जी जी स्टैंड फॉर जर्मनी और एफ स्टैंड फॉर फ्रांस। ठीक है जी, इस तरह से आप ध्यान रखेंगे इनको कौन कौन सी कंट्रीज जो हैं वो यहाँ पर आती हैं जी सेवन में। जी सेवन की फॉर्मेशन की बात करते हैं तो ये इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, इसको 1975 में जो था वो ऑर्गेनाइज किया गया था। 1975 में इसको ऑर्गेनाइज किया गया था और फोर्टी नाइन्थ नंबर की जो जी सेवन की सबमिट हुई है ना वो जापान में हुई है। जापान के हिरोशिमा में जो था वो हुई थी, तब हमने पढ़ा भी था, अभी थोड़े दिन कुछ महीने पहले की बात है। हिरोशिमा में जो था ये हुई थी। हिरोशिमा नागासाकी को तो आपको पता ही है, जापान में ये पड़ता है और यहाँ पर ये हुई। उसी तरह हमने लास्ट एडिशन में क्वेड के बारे में पढ़ा था, Q U A D. Quad में जो है वो कौन कौन सी कंट्रीज आती हैं, इसमें इंडिया आता है। इंडिया के अलावा इसमें जापान आता है, जापान के अलावा इसमें यूएस जो है वो आता है, यूएस के अलावा यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया जो है वो आता है। तो ये भी आप यहाँ पर नोट करें। जितने भी पॉइंट्स हैं ना, ये सारे के सारे प्रीवियसली पूछे गए हैं एग्जाम्स में और इस तरह के पॉइंट्स आगे भी पूछे जाएंगे, बेशक पब्लिक सर्विस कमीशन का exam हो या कोई और exam हो। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं in which year Gandhi peace prize was awarded to Qaboos bin Said Al Said. तो बोलते हैं कि ये गांधी पीस प्राइज जो था वो कौन से ईयर में दिया गया था काबूस बिन सैयद अल सैयद को। क्यों ये चर्चा में आया, पहले ये ध्यान रखें। देखो चर्चा में ये इसलिए आया क्योंकि ये जो काबूस, ये का, ये जो है ना काबूस बिन सैयद अल सैयद, ये हैं ओमान के, और इंडिया और ओमान ने ना अभी आपस में मुलाकात की। एक तरह से इंडिया के जो सुल्तान है ना, जो प्रेजेंट टाइम में सुल्तान है, जिनका नाम है हाथिमन बिन तारिक, वो जो था वो इंडिया की विजिट पर आए और ये काफ़ी टाइम के बाद जो है वो कोई ओमान से जो है वो इस तरह से विजिट करने इंडिया आया है। तो लगभग 26 इयर्स के बाद जो है वो ओमान यहाँ पर विजिट करने आया है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा वैसे ओमान विजिट किया भी गया था 2018 में। अब यहाँ के जो रूलर हुआ करते थे ना काबूस जो थे, सुल्तान काबूस जो थे ना, इन्होंने इंडिया और ओमान के बीच में काफ़ी अच्छे रिश्ते बनाए थे। और सुल्तान सुल्तान काबूस का देहांत हो गया था, उसके बाद इनको जो था वो मरणोपरांत जो था वो गांधी पीस प्राइज जो था वो इंडिया के द्वारा दिया गया था और ये 2019 में इनको दिया गया था। ऑप्शन ए सही आंसर। एचएस के exam में ये क्वेश्चन पूछा गया था, मैच करने के लिए दिया गए थे गांधी पीस प्राइज अलग अलग, तो आपने ध्यान रखना है कि 2019 में जो था वो काबूस बिन सैयद अल सैयद को दिया गया था। ओमान कंट्री से ये हैं, उनका देहांत हो चुका है। और आपने साथ में ये बात ज़रूर नोट करनी है यहाँ पर कि इंडिया और ओमान के बीच में इन्होंने अच्छे रिश्ते बनाने में जो था वो अहम भूमिका जो था वो निभाई थी। अब हम गांधी पीस प्राइज़ की बात करते हैं। अगर देखो गांधी पीस प्राइज़ जो है, पीस प्राइज़ जो है ना, इस वर्ष किसको दिया गया है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, वो तो CURRENT AFFAIRS का एक क्वेश्चन है। तो इस वर्ष गीता प्रेस को दिया गया है। गीता प्रेस जो कि 1923 में स्टेबलाइज हुई थी उसको ये दिया गया है। इससे पहले 2021 का ये प्राइज़ दिया गया गीता प्रेस को, दिया 2023 में दिया गया, परंतु 2021 का ये अवार्ड था। 2020 का किसको दिया गया था? 2020 का दिया गया था शेख मुजीबुर रहमान को। ये बांग्लादेश के हैं शेख मुजीबुर रहमान, जिनको ये दिया गया था दो, 2020 में। और 2019 का आपने पढ़ लिया, ये ओमान के हैं, इनको जो था वो दिया गया था काबूस बिन अल सैयद अल सैयद, इनका नाम आप ध्यान रखें। अगला हो गया, ये क्वेश्चन डिटेल से हो गया एक्सप्लेन। अगला क्वेश्चन देखें, आगे बोलते हैं, बोलते हैं Kakrapar atomic power station is located in which state. तो ये पूछा गया है जी पहले Public service public service commission के exam में। हालांकि HPSSC ने भी जो है वो इसको पूछा है, तभी हम इसको रिपीट कर रहे हैं। बोलते हैं काकरापार परमाणु ऊर्जा स्टेशन किस राज्य में स्थित है? तो ये परमाणु ऊर्जा स्टेशन जो है वो गुजरात में स्थित है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। इंडिया में ना एटॉमिक पावर जो स्टेशन है ना, उनके बारे में एक क्वेश्चन बन जाता है exam में। अब कौन कौन से एटॉमिक पावर स्टेशन इंडिया में है, वो कहाँ कहाँ पर जो है वो स्थित है, वो आपने ध्यान रखना है। उत्तर प्रदेश ऑप्शन में दिया गया है, यहाँ पर नरोरा करके है एक, N A R O R A, Narora atomic power nuclear reactor station आप कह लीजिए, एटॉमिक पावर स्टेशन आप कह लीजिए, ये जो है वो यहाँ पर है। आपने ध्यान रखना है महाराष्ट्र में कौन सा है, तारापुर करके, ठीक है जी, तारापुर करके जो है वो महाराष्ट्र में स्थित है। यहाँ पर ऑप्शन में जो है वो कर्नाटक भी दिया गया है, कर्नाटक में है काइगा करके, ठीक है जी, काइगा करके जो है वो कर्नाटक में स्थित है। तमिलनाडु का बहुत इंपॉर्टेंट है, तो तमिलनाडु में है ये जो काकरापार है ना, ये है गुजरात में, परंतु तमिलनाडु में जो है वो इसी के तरह मिलता जुलता नाम है एक कल्पाकम करके, ठीक है, आपने ध्यान रखना है कल्पाकम करके जो है वो कहाँ पर है, वो तमिलनाडु में जो है वो स्थित है। और रावत भाटा है जो कि राजस्थान में स्थित है, ये नाम से भी थोड़ा सा मिलता जुलता है रावत भाटा, तो ये राजस्थान का आपने ध्यान रखना है, ठीक है। गुजरात का पता चल गया आपको, महाराष्ट्र का पता चल गया, उत्तर प्रदेश का पता चल गया आपको, और तमिलनाडु का पता चल गया। इन सभी को आप ध्यान रखें, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं exam पॉइंट ऑफ व्यू से। एक और बात ध्यान रखनी है कि वो क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि न्यूक्लियर जो रिएक्टर होते हैं ना, न्यूक्लियर रिएक्टर जो होते हैं उनमें मॉडरेटर के रूप में जो है वो क्या इस्तेमाल किया जाता है, तो हैवी वाटर को जो है वो यूज़ किया जाता है, हैवी वाटर को जो है वो यूज़ किया जाता है मॉडरेटर के रूप में, और न्यूक्लियर रिएक्टर में जो है वो यूज़ किया जाता है। आपने हैवी वाटर का फार्मूला भी ध्यान रखना है, तो इसको किस तरह से लिखते हैं, डी टू ओ करके जो है उसको लिख दिया जाता है। तो ये सारे के सारे क्वेश्चन यहाँ से बने हैं। अगला क्वेश्चन देखें, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहूँगा मैं आपको। बोलते हैं Red Sea is a border of which of the following country. तो बोलते हैं रेड सी बॉर्डर है कौन कौन सी कंट्रीज का। इजिप्ट ऑप्शन में दिया गया है, इसराइल दिया गया है, सऊदी अरबिया दिया गया है, जिबूती दिया गया है, ये कंट्रीज दी गई हैं, यहाँ पर पेयर दिए गए हैं, ठीक है। दो ऑप्शन हैं आपके पास। पहला तो ये है कि अगर आपको आता है तो आप जल्दी से ऑप्शन सोच लें कि इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो होगा। पहला दूसरा तीसरा सही होगा, पहला तीसरा होगा, पहला तीसरा चौथा होगा, ये पहला दूसरा तीसरा होगा, सोच लें आप, ठीक है। अगर आपको नहीं पता ना तो यहाँ पर डिस्कस करेंगे अभी, आपको पता चल जाएगा। रेड सी जो है वो बॉर्डर बनाता है सिक्स कंट्रीज़ के साथ। इनमें सऊदी अरबिया आता है, यमन आता है, इजिप्ट आता है, सूडान आता है, अरिट्रिया आता है, ये कंट्री है एक, जिबूती कंट्री आती है, ये कंट्रीज आती है। देखें अब कौन कौन सी कंट्रीज थी ऑप्शन में।
इजिप्ट हमने पढ़ा, ठीक है, इजिप्ट आता है, पहला सही है। हमने जिबूती सबसे लास्ट में पढ़ा, वो भी आता है। सऊदी अरबिया सबसे पहले पढ़ा था, वो भी आता है। इसराइल हमने कहीं नहीं पढ़ा, तो इसराइल बॉर्डर शेयर नहीं करता है। पहला, तीसरा और चौथा ऑप्शन सी सही आंसर है। ये कंट्रीज जो है वो बॉर्डर शेयर करती हैं, परंतु इसराइल बॉर्डर शेयर नहीं करता किसके साथ? रेड सी के साथ। लाल सागर आप कहेंगे, रेड सी के साथ इसराइल बाउंड्री शेयर नहीं करता है। चलो सही बात है, ये बाउंड्री शेयर नहीं करता है, परंतु यहाँ से क्या और भी क्वेश्चन बनेंगे? यस, यहाँ से ज़रूरी नहीं किस तरह से क्वेश्चन बने। क्वेश्चन इस तरह से बन सकता है कि कौन कौन सी कंट्रीज बॉर्डर बाउंड्री शेयर करती हैं, तो हर एक कंट्री याद होनी चाहिए। सऊदी अरबिया याद होनी चाहिए, यमन याद होनी चाहिए, इजिप्ट ध्यान होनी चाहिए, सूडान ध्यान होनी चाहिए, एरिट्रिया ध्यान होनी चाहिए, जिबूती कंट्री आपको ध्यान होनी चाहिए। इनके नाम ध्यान रख लिए तो समझिए कि दो नंबर आपने पक्के कर लिए, एक क्वेश्चन आपने पक्का कर लिया अपना, ये समझिए। पेपर वन में तो एक, पेपर वन में तो आपको पता है नेगेटिव मार्किंग है और हर एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा। तो पेपर वन की अगर तैयारी कर रहे हैं तो पेपर वन में टेस्ट सीरीज़ हमने आपको प्रोवाइड करवाई है। टेस्ट सीरीज़ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है। आपको पता है पीजीटी मैथमेटिक्स की जो है वो जिन्होंने बच्चों ने फीस नहीं दी थी उनकी लिस्ट आ चुकी है। तो इसका मतलब है कि पीजीटी की जो प्रोसेस है ना, लेक्चरर की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुकी है। जल्दी ही जो है वो बाकी भी आपको देखने को मिलेगा, चाहे वो कोई भी कोई सा भी सब्जेक्ट आपका क्यों ना हो। तो पेपर वन की टेस्ट सीरीज प्रैक्टिस करनी है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में लिंक दिए गए हैं, आप वहां से जो है वो अवेल कर सकते हैं। डायरेक्टली हमें UPI payment के लिए मेल भी कर सकते हैं। प्रैक्टिस ही एक सॉल्यूशन है नेगेटिव मार्किंग से निपटने का, नहीं तो जिन्होंने कंडक्टर का exam दिया था उनको पूछ लेना कि जब नेगेटिव मार्किंग में नंबर माइनस लगते हैं ना होने तो कितने पीछे स्कोर चला जाता है। तो जितनी प्रैक्टिस कर सकते हैं जैसे भी कहीं से भी उतनी प्रैक्टिस जरूर करें। अब देखो वीडियो के लास्ट में ना हम हिंदी इंग्लिश के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी डिस्कस करते हैं, परंतु आज से मैंने सोचा है कि हम ना सेक्शन वाइज डिस्कस करते हैं। जैसे कि हिंदी के ना हम एक ही टॉपिक के ना ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे। जैसे जिस दिन संधियां डिस्कस की तो दस क्वेश्चन संधियों के ही डिस्कस कर लिए। आज हम वाक्यांश डिस्कस करेंगे ना तो दस क्वेश्चन वाक्यांश के ही डिस्कस कर लेंगे। एमसीक्यू बेस्ड नहीं होंगे, बस सीधा आपको याद रखना है, चीज़ों को सुनना है ध्यान से और याद रखना है। जैसे कि जिसे पराजित न किया जा सके उसे अपराजय कहते हैं, इस तरह से अपराजय जो है वो उसको कहते हैं। अगला है यहाँ पर होगा जो, जो पहले न हो न, न रहा हो, जो पहले न रहा हो उसे क्या कहते हैं? तो देखो जो पहले ना रहा हो ना उसे अपूर्व कहा जाता है। अपूर्व आपने ध्यान रखना है, इस तरह से जो है वो अपूर्व लिखा जाता है और इसको अपूर्व कहते हैं जो पहले न रहा हो। आगे है जिसके बिना काम ना चले, जिसके बिना काम ना चले उसको क्या कहते हैं? जिसके बिना काम ना चले उसे अपरिहार्य कहते हैं। क्या कहते हैं? अपरिहार्य। इस तरह से अपरिहार्य जो है वो लिखा जाता है। ये आप ध्यान रखें कि अपरिहार्य किस तरह से लिखा जाता है। चौथा देखें, बोलते हैं जिसकी आशा ना की जा सके, जिसकी आशा ना की जा सके उसे क्या कहते हैं? उसे अप्रत्याशित कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? जिसकी आशा ना की जा सके उसे अप्रत्याशित जो है वो कहते हैं। ये एलाइड के मेंस में भी आपकी सहायता करेंगे, वहां पर भी ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
आगे बोलते हैं जिसके टुकड़े ना हो सके, जिसके टुकड़े ना हो सके उसे कहते हैं अखंडनीय। अखंडनीय जो है वो उसे कहते हैं, ये ध्यान रखें, जिसके टुकड़े ना हो सके उसे अखंडनीय कहते हैं। और अखंडनीय प्रैक्टिस भी करें साथ साथ में कि कैसे लिखा जाता है, अखंडनीय इस तरह से लिखा जाता है। हिंदी की प्रैक्टिस भी अच्छी हो जाएगी। एक और बात, इंग्लिश की भी बहुत बड़ा इशू है, इंग्लिश कैसे कवर करें, तो TELEGRAM पर मैंने 30 दिनों की एक सीरीज़ चलाई है, डेली हम एक क्वेश्चन पोस्ट किया करेंगे वहाँ पर और डिटेल में उसको समझाया करेंगे ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। तो पिछले कल एक क्वेश्चन क्लियर हो चुका था, आज फिर से एक क्वेश्चन क्लियर होगा। तो छठा देखें, छठे में बोलते हैं जो संविधान के अनुकूल ना हो उसे असंवैधानिक कहते हैं। असंवैधानिक आपने देख लिया, लिखते किस तरह से हैं ये भी देख लें, असंवैधानिक किस तरह से लिखा जाता है। और अगला देखते हैं हमारे पास न मरने वाला, न मरने वाला जो है वो उसे अमर कहा जाता है, वो तो आपको पता है अमर उसको कहते हैं। आगे, आगे है जिसे मारना उचित ना हो, जिसे मारना उचित ना हो उसे अवध्य कहते हैं, अवध्य जो है वो उसके लिए कहा जाता है। आगे बोलते हैं जो बांटा ना गया हो, जो बांटा ना गया हो उसे अविभक्त कहते हैं, अविभक्त जो है वो उसे कहते हैं जो बांटा ना गया हो, ये इंपॉर्टेंट है अविभक्त। और नेक्स्ट वन देखते हैं, नेक्स्ट वन में बोलते हैं जो कुछ ना जानता हो, जो कुछ ना जानता हो उसे अज्ञ कहते हैं। ये पूछा गया है पहले exam में, अज्ञ कहते हैं उसे। और ये देखो पटवारी के exam में आपकी हेल्प करेंगे, एलाइड मेंस में आपकी हेल्प करेंगे, पीजीटी प्री में PAPER 1 में आपकी हेल्प करेंगे। ALLIED SERVICES की TEST SERIES प्रैक्टिस करनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में लिंक दिए गए हैं उसके, वहाँ से प्रैक्टिस आप अच्छे से कर सकते हैं। बहुत अच्छा टाइम है आपके पास अभी और बहुत अच्छी तैयारी वहाँ से हो जाएगी। क्वेश्चन देखें आप, क्वेश्चन में क्या बोलते हैं। क्वेश्चन में बोलते हैं आगे, Donald Tusk has been appointed as new prime minister of which country. Donald Tusk को किस देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, कमेंट करके आपने आंसर बताना है। इससे पहले देखिए डिटेल से ये क्वेश्चन जो है लास्ट एडिशन में डिस्कस हो चुका है। TEST SERIES ALLIED हो गया, PGT PAPER 1 हो गया, दोनों के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। TELEGRAM पर आपको बताया at the rate all exam thirty one अगर सर्च करेंगे तो TELEGRAM चैनल मिल जाएगा, वहाँ से बहुत ज़्यादा हेल्प आपको मिलेगी जैसे कि पहले भी मिलती रही है। आज की इस वीडियो में इतना ही है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.